Hello and welcome to this session. आज के सेशन में हम स्टार्ट करने जा रहे हैं, ये ऑलरेडी स्टार्ट कर लिया है, the search for genetic material. इस सर्च ऑफ Genetic Material में ऑलरेडी हमने एक वीडियो अपलोड कर दिया है, आप प्लीज़ उसे पहले देख लें, क्योंकि बाद की के जो सर्च के जो एक्सपेरिमेंट्स हैं वो उसी के कंटिन्यूएशन में है। तो अगर आप फर्स्ट वीडियो नहीं देखेंगे ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल, तो आपको उससे रिलेटेड सेकेंड वाली चीज़ें समझने में बहुत दिक्कत होगी, क्योंकि जो ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल में फ्रेडरिक रेड जो ग्रिफिथ साहब हैं, उनका जो प्रोडक्ट उन्होंने एक यूज़ किया था heat killed strain of Streptococcus pneumoniae, उसका क्या उनका रिजल्ट था और उसी को लेकर फर्दर एक्सपेरिमेंट्स हुए। तो इससे बेटर है कि आप पहले ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल देख लें। अब इस सर्च ऑफ Genetic Material में एक्चुअली तीन एक्सपेरिमेंट्स हैं। उन तीन एक्सपेरिमेंट में सबसे पहला एक्सपेरिमेंट था ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल का। किसने किया, आपको लास्ट क्लास में भी बोला था कि इसमें ईयर, साइंटिस्ट का नाम, इनका सैंपल, इसको और भी किस नाम से NCERT ने बुलाया वो नाम, और एक्सपेरिमेंट के स्टेप्स क्या थे, ऑब्जर्वेशन क्या था, ये सब कुछ बहुत इंपॉर्टेंट है। आज जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो रिमेनिंग जो दो एक्सपेरिमेंट्स हैं उसको लेकर। तो सर्च ऑफ Genetic Material यानी सर्च फॉर Genetic Material यानी कि Genetic Material है क्या। आज के डेट में तो हमें पता है कि Genetic Material डीएनए है, लेकिन जिस वक्त की ये बात है उस वक्त इसी पर सबसे पहले चर्चा चल रही थी कि what is the genetic material, whether it's DNA, RNA और प्रोटीन, Genetic Material है क्या। उसी से रिलेटेड बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स थे। तीन एक्सपेरिमेंट्स हमें पढ़ने हैं। तो फर्स्ट इज ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल, इसको हमने डिटेल यहाँ हमने अपने प्रीवियस क्लास में ऑलरेडी कर लिया है। ये था ग्रिफिथ का एक्सपेरिमेंट, इनके सैंपल, उनके टाइप्स, उनके जो स्टेप्स हैं, उनका जो रिजल्ट है, वो सब हमने किया। और अल्टीमेटली बाद में हमने ये देखा कि आखिर ये ग्रिफिथ का एक्सपेरिमेंट होता क्या है और इसके ऑब्जर्वेशन क्या है। उसके बाद आज जो हमारा पॉइंट ऑफ डिस्कशन होने वाला है ये ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल के बाद ये biochemical characterization of transforming principle है। लेकिन ये जो क्वेश्चन आता है यानी कि एक तरह से आप देख रहे हैं सेकेंड एक्सपेरिमेंट। अब अगर हम सेकेंड एक्सपेरिमेंट की बात करें तो सेकेंड एक्सपेरिमेंट तीन साइंटिस्ट ने मिलकर किया था। कौन कौन से वर्क थे साइंटिस्ट, इनका पूरा नाम एग्जाम में तो नहीं आता, आप एवरी, मैक्लियोड एंड मैकार्टी, ये तीन साइंटिस्ट का नाम याद रख लें, ये इंपॉर्टेंट है, ये इसी नाम से पूछा भी जाता है।
तो ये तीन साइंटिस्ट ने क्या किया, जो इनके पहले जो ग्रिफिथ साहब थे, तो ग्रिफिथ ने ये जो हीट किल्ड यूज किया था, एस हीट किल्ड स्ट्रेन, ठीक है, एस हीट किल्ड को ही इन्होंने अपना सैंपल यूज किया। तो अब ये देखिए, यही वो तीनों साइंटिस्ट हैं, एवरी, मैक्लियोड एंड मैकार्टी। कब की बात है? तो ये बात है 1944 की। एक्चुअली इनका जो एक्सपेरिमेंटल सेटअप किया गया था वो अराउंड था 1934, 1933 से 1944 तक, ठीक है। ये तीन साइंटिस्ट थे, थ्री साइंटिस्ट। ये क्वेश्चन पूछा जाता है कौन कौन से, तो Avery first, MacLeod and McCarty, ठीक है, एवरी, मैक्लियोड एंड मैकार्टी। ये तीन साइंटिस्ट ने क्या किया, जो ग्रिफिथ थे, ग्रिफिथ के एस स्ट्रेन को, अब अगर हम यहां लें तो ग्रिफिथ के एक एस स्ट्रेन को क्या किया इन्होंने कि एस ये स्ट्रेन है ग्रिफिथ का, उसको डिश पर, पेट्री डिश पर उन्होंने ग्रो करवाया, ठीक है। तो अब ये रही, सपोज ये न्यूट्रिएंट अगार मीडिया है, ये क्या है, न्यूट्रिएंट अगार मीडिया, जिसके ऊपर क्या किया उन्होंने, एस स्ट्रेन को ग्रो करवाया, ठीक है, इस पर उन्होंने एस स्ट्रेन को ग्रो करवाया। तो ये क्या हो गई, ये उनकी एस स्ट्रेन है। और एस स्ट्रेन क्या होती है, हमने बहुत ही अच्छे से डिटेल डिस्कस किया है। तो एस स्ट्रेन को यहाँ पर इन्होंने नाम यानी न्यूट्रिएंट अगार मीडिया में उन्होंने कल्चर किया, ग्रो करवाया, ठीक है। और अब इसी एस स्ट्रेन से उन्होंने क्या किया, आइसोलेट किया, दे आइसोलेटेड, दे मतलब तीनों साइंटिस्ट ने मिलकर ये काम कर रहे थे, तो क्रेडिट तीनों को जाता है, दे आइसोलेटेड। अब इससे उन्होंने क्या आइसोलेट किया, इसी से उन्होंने डीएनए आइसोलेट किया, आरएनए आइसोलेट किया और प्रोटीन आइसोलेट की। अब आप कहेंगे ये तीनों उन्होंने कैसे आइसोलेट किया, है ना। तो अब देखिए, इस आइसोलेशन के लिए उन्होंने क्या किया, दे यूज्ड एंजाइम्स। उन्होंने क्या यूज किया, एंजाइम का यूज किया, दे यूज्ड एंजाइम्स। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कौन कौन से एंजाइम यूज किए, सो उन्होंने कुछ एंजाइम्स यूज किए, तीन एंजाइम्स यूज किए। कौन कौन से, डीएनएस, डीएनए है ना, तो ase which will digest DNA, RNase, ASE लग गया ना यहाँ पर, तो ये एंजाइम है, एंड देन प्रोटीएज, ये प्रोटीन को डाइजेस्ट करने वाला एंजाइम है प्रोटीएज, ठीक है। अब इन्होंने क्या किया कि इसको क्यों बायोकेमिकल टेस्ट बोला जाता है, आप NCERT में देखिए यहाँ लिखा हुआ है biochemical characterization of transforming principle. तो उन्होंने क्या किया, दे प्यूरिफाइड बायोकेमिकल्स, कौन कौन से biochemical, proteins, DNA, RNA, from the heat killed S cells to see which ones could transform live R cells into S cell, ठीक है। अब उन्होंने क्या किया, यहां से उन्होंने डीएनए, आरएनए एंड प्रोटीन आइसोलेट किया, ठीक है। अब बात ये आ गई कि इसको डाइजेस्ट करने के लिए, अब जैसे डीएनए है, ठीक है, आपको एक ट्यूब लेकर हम बताते हैं, टेस्ट ट्यूब लेकर। सपोज ये टेस्ट ट्यूब है, ठीक, ये एक टेस्ट ट्यूब है, ये एक और टेस्ट ट्यूब और ये एक और टेस्ट ट्यूब, तीन है तो हमें तीन टेस्ट ट्यूब लेने पड़ेंगे, ठीक है। अब उन्होंने किस तरीके से आइसोलेशन किया, एक आपको एक आइडिया दे रहे हैं, ठीक है। अब जैसे मान लीजिए इसमें क्या है, इसमें उन्होंने क्या किया, अब इसमें तो आर लिविंग भी है, आर भी है, है ना, और इसमें उन्होंने क्या किया कि इसमें उन्होंने पुट किया, इसमें उन्होंने क्या डाला, डीएनएस। अब देखिए अगर इसमें हम डीएनएस डाल दें, ठीक, इस सॉल्यूशन में अगर हम डीएनएस डाल दें, और इसमें क्या है, एस हीट किल्ड भी है, एस हीट किल्ड भी है और आर लिविंग भी है, और अब हमने इसमें क्या किया, डीएनएस डाल दिया, इसमें हमने आरएनएस डाल दिया, आरएनएस डाल दिया, क्या नहीं डाला, प्रोटीएज नहीं डाला, ठीक है। तो अब इसमें क्या होगा, आपको ध्यान से समझने की जरूरत है। अब इसमें क्या होगा, डीएनएस क्या करेगा, डीएनए को डाइजेस्ट कर लेगा, आरएनए क्या करेगा, आरएनए को डाइजेस्ट कर लेगा, यानी कि इसमें डीएनए नहीं मिलेगा इस टेस्ट ट्यूब में, आरएनए भी नहीं मिलेगा, क्योंकि दोनों को डाइजेस्ट करने वाले एंजाइम्स हमने डाले हैं। लेकिन इसमें हमने प्रोटीएज नहीं डाला, तो अब इसमें सॉल्यूशन में हमें क्या मिलेगा, प्रोटीन मिलेगा। तो यहां से हमने ऐसे प्रोटीन आइसोलेट कर दिया, ठीक है ना। सेम केस अब हम दूसरे स्लाइड, दूसरे टेस्ट ट्यूब के साथ क्या करेंगे, सब में क्या है, R living and S heat killed का जो हमने सिरिंज में लिया था ना सॉल्यूशन, वो है। इसमें भी R living and S heat killed का सॉल्यूशन है। अब इसमें हमने क्या किया या उन्होंने क्या किया था, अब इसमें उन्होंने डीएनएस डाला, डीएनएस एंड अब प्रोटीएज डाल दिए, प्रोटीएज। अब आप बताइए किससे रिलेटेड उन्होंने एंजाइम्स डाले हैं? तो ये डीएनए क्या करेगा, डीएनए को डाइजेस्ट कर लेगा डीएनए, तो यहाँ डीएनए नहीं मिलेगा। प्रोटीएज प्रोटीन को डाइजेस्ट कर लेगा तो प्रोटीन नहीं मिलेगा, है ना। क्या नहीं डाला, आरएनएज नहीं डाला। इसका मतलब इस सॉल्यूशन में उनको क्या मिल जाएगा, इस सॉल्यूशन से वो आरएनए निकाल सकते हैं, ठीक ना। सेम केस उन्होंने किया, सेम स्टेप फॉलो किया नेक्स्ट के साथ। अब इसमें उन्होंने क्या डाला, उन्होंने इसमें डाला आरएनएज, है ना, आरएनएज डाल दिया, और इसमें उन्होंने प्रोटीएज डाल दिए, ठीक है। जिसको आपको आइसोलेट करना है वो मत डालिए, ठीक। अब इसमें उन्होंने आरएनएज डाला तो इसकी वजह से क्या होगा, आरएनए नहीं मिलेगा। प्रोटीएज डाले, इसकी वजह से क्या होगा, प्रोटीन नहीं मिलेगा। लेकिन डीएनए तो नहीं डाला, तो इसका मतलब इस सॉल्यूशन में उनको क्या मिलेगा, डीएनए मिलेगा। इस तरह से वो क्या कर सकते हैं, डीएनए, आरएनए एंड प्रोटीन जो यहाँ मेंशन्ड है उसको प्यूरिफाई किया जा सकता है with the help of these three enzymes. तो इसका रोल आपने देखा। अब आप देखिए एक्चुअली उन्होंने इससे ऑब्जर्व क्या किया, वो सबसे मुद्दे वाली बात है। इससे उन्होंने जो ऑब्जर्व किया वो ये किया कि इसमें उनको प्रोटीन आइसोलेशन मिली, प्रोटीन मिला, इसमें उनको आरएनए मिला और इसमें उनको डीएनए मिला, है ना। अब ये बात तो तय है। अब इन उन्होंने ये देखा कि जिसमें उनको डीएनए मिल रहा है, ठीक है, जिसमें जिसमें से उनको डीएनए मिल रहा है जो सॉल्यूशन में से, उसमें वो क्या देख पा रहे हैं कि ये जो आर लिविंग है, ठीक है, ये आर लिविंग के अंदर उनको ट्रांसफॉर्मेशन दिख रही है। इसी सॉल्यूशन को अगर इसी सॉल्यूशन को अगर दिया जा रहा है माइस को तो माइस की डेथ हो रही है। और इसी में उन्होंने देखा कि ये जो आर लिविंग है इसमें ट्रांसफॉर्मेशन होती हुई दिख रही है। आर लिविंग तो इसमें भी था, आर लिविंग यहाँ भी है, लेकिन यहाँ तो कोई भी ट्रांसफॉर्मेशन देखने को नहीं मिली। यानी कि ट्रांसफॉर्मेशन का जो कॉन्सेप्ट है वो यहाँ भी नहीं मिला, यहाँ भी नहीं मिला, लेकिन जिसमें डीएनए मिला उसमें उनको ट्रांसफॉर्मेशन होता हुआ दिखा। उसमें उन्होंने देखा कि यहाँ ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है, है ना। R living is getting transformed into S living, और वो उसी में हो रहा है जिसमें कि डीएनए आइसोलेट हो रहा है, डीएनए जिसमें मिल रहा है। तो इससे ये तो बात तय हो गई ना कि DNA is the transforming principle, यानी कि इससे क्या बात पता चली कि DNA is the transforming principle, transforming प्रिंसिपल। ठीक है, आई थिंक आपको ये बात समझ में आ गई होगी कि इन तीनों साइंटिस्ट का एक्सपेरिमेंट क्या था। इन्होंने क्या किया, जो ये एस हीट किल्ड था, है ना, जो ये एस हीट किल्ड था ग्रिफिथ साहब का, तो ये सॉल्यूशन में ये जो हो रही थी ना ये चीजें, तो बाकी साइंटिस्ट को ये डाउट था कि आखिर हो सकता है आप जो कह रहे हैं कि डीएनए उसके आर लिविंग को ट्रांसफॉर्म किया, क्यों आरएनए भी तो कर सकता है, प्रोटीन भी कर सकता है। तो अभी तो आपने ये क्वेरी सॉल्व नहीं कर पाए हो कि एक्चुअली ट्रांसफॉर्मेशन डीएनए की वजह से हो रहा था। तो तीनों साइंटिस्ट ने इनके इसी सॉल्यूशन को लिया, ठीक है, और अब उन्होंने क्या किया एक्चुअली कि प्रॉपर उन्होंने डीएनए आरएनए प्रोटीन को आइसोलेट ही कर लिया with the help of these three enzymes, यानी कि उन्होंने इन तीनों को डीएनए आरएनए प्रोटीन को आइसोलेट करने के लिए एंजाइम्स का सहारा लिया, एंजाइम्स का हेल्प लिया। किस तरह से उन्होंने DNA RNA and protein isolate किया, आपके सामने स्टेप्स हैं। अब उन्होंने देखा कि जिसमें डीएनए आइसोलेशन हो रही है एक्चुअली उसी में ट्रांसफॉर्मेशन देखने को मिल रहा है। तो इन्होंने ये कंक्लूड किया कि हेंस डीएनए इज द आपका जो है वो ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल है। तो ये साइंटिस्ट तीनों ने मिलकर ये बता पाए कि actually DNA is the transforming principle, DNA is the transforming principle. लेकिन आपको ये बात पता है, साइंस के दुनिया में कोई भी बात इतनी आसानी से ना कोई एक्सेप्ट कर सकता है, ना ही डाइजेस्ट कर सकता है। अभी भी इस सवाल को कोई, इस सवाल के जवाब को कि DNA is the transforming principle, बहुत साइंटिस्ट ऐसे थे, बहुत साइंटिस्ट का ऐसा ग्रुप था जो इस बात को डाइजेस्ट नहीं कर रहा था। आप कहेंगे क्यों नहीं कर रहा था, एक्सपेरिमेंट्स तो सामने हो गए, प्रूफ भी हो गया। ये बात हम सब साधारण इंसान मान सकते हैं, लेकिन अभी भी साइंटिस्ट कुछ का ये कहना था कि आपने ये जो डीएनएस डाले, प्रोटीएज डाले, और आपने ये कह रहे हो कि डीएनए आइसोलेट हो गया, हो सकता है पूरा का पूरा आरएनए डाइजेस्ट ना हुआ हो, अभी भी कुछ ऐसे आरएनए रह गए हो इसमें, हो सकता है आपने प्रोटीएज डाले, पूरा प्रोटीन डाइजेस्ट ना हुआ हो और अभी भी कुछ ऐसे प्रोटीन्स रह गए हैं। यानी कि ले देकर सवाल खड़ा हुआ अभी भी प्यूरिफिकेशन टेक्निक पर, ठीक है। और याद कीजिए जिस वक्त की ये बात है 1933-44 के अराउंड, उस वक्त हमारे पास बहुत अच्छा प्यूरिफिकेशन टेक्निक भी नहीं था। तो आखिर अभी भी सवाल का सवाल वही रह गया कि which is the transforming principle, which is the genetic material. क्योंकि अब सवाल उठ गया, इनके इतने एक्सपेरिमेंट करने के बाद भी सवाल उठा इनके प्यूरिफिकेशन टेक्निक पर। तो आइए NCERT पर देखते हैं क्या लिखा हुआ है। They also discovered that protein digesting enzymes, protease, And RNA digesting enzymes RNase did not affect transformation, so that transforming substance was not a protein or RNA. Digestion with DNase did inhibit transformation, suggesting that the DNA caused the transformation. They concluded that DNA is the hereditary material, but not all biologists were convinced. सारे बायोलॉजिस्ट को ये कन्विंस नहीं कर पाए, क्योंकि अगेन सवाल यही हुआ कि आपके प्यूरिफिकेशन टेक्निक पर हमें जो है उस पर हमें संदेह है, उस पर हमें क्वेश्चन मार्क है। So can you think of any difference between DNAs and DNA, है ना? यहाँ पर ये क्वेश्चन पूछा गया है कि डीएनएज, ये लिखा हुआ है, आप स्पेलिंग को ध्यान दें, ये आपके लिए है। इसमें और इसमें क्या फर्क है, इसमें क्या फर्क है? ये एक एंजाइम है, देख पा रहे एज लिखा हुआ है, दिस इज एन एंजाइम। अगर क्वेश्चन आया हुआ है ये, ये एक एंजाइम है, ठीक है। और ये डीएनए, बहुत सारे डीएनए की बात हो रही है, प्लूरल की बात हो रही है, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं तो Genetic Material इज डीएनए। अब एक थर्ड एक्सपेरिमेंट की बात करते हैं, जो एक ऐसा एक्सपेरिमेंट था, हर्शी एंड चेज का एक्सपेरिमेंट, जिन्होंने सारे क्वेश्चन को एक कहते हैं ना कि आ, एक यूनी अनइक्विवोकल प्रूफ जिसे हम कहते हैं, नो ऑपोजिशन, जिसका कोई विपक्ष हो ही ना, है ना। Unequivocal proof of genetic material came from work of Hershey and Chase. यहाँ लिखा हुआ है ये वर्ड, ये वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, NCERT पूछ सकती है किसके रेफरेंस में बात कही गई है। The unequivocal proof that DNA is the genetic material came from the experiments of Alfred Hershey and Martha Chase. ये एक्चुअली हर्शी एंड चेज के नाम से एक्सपेरिमेंट पूछा जाता है। कब किया इन्होंने? 1952, ठीक है। They work with viruses that infect bacteria called bacteriophages. अब एक्चुअली अब ये थर्ड एक्सपेरिमेंट जो था, ये सारे सवाल को ये जवाब देता हुआ एक्सपेरिमेंट आया, और ये एक्सपेरिमेंट था थर्ड एक्सपेरिमेंट, ये था थर्ड एक्सपेरिमेंट, ये किया गया था हर्शी एंड चेज के थ्रू। हर्शी एंड चेज दो साइंटिस्ट, इन्होंने 1952 में ये एक्सपेरिमेंट किए और इन्होंने एक तरह से अनइक्विवोकल प्रूफ दे दिया Genetic Material का, ठीक है, कि ये NCERT, ये NCERT में गिवन है और 2018 में ये क्वेश्चन आया था, unequivocal proof of genetic material came from, ठीक है। अनइक्विवोकल का मतलब होता है, ये जो सेंट ये लिखा हुआ है इसका मतलब होता है नो ऑपोजिशन, जिसका कोई विपक्ष ना हो, जिस सवाल जिस जवाब का कोई दोबारा कोई सवाल ना खड़ा करे, ठीक है। सो, अब इनके एक्सपेरिमेंट को हम देखते हैं कि आखिर इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया कैसे। तो दे वर्कड ऑन बैक्टीरियोफाज, ठीक। तो इन्होंने एक होस्ट लिया, होस्ट लिया, ठीक है। होस्ट क्या लिया इन्होंने, ई कोलाई, ठीक। और इनका एक होस्ट होता है ना, उसका कोई गेस्ट भी होता है, ठीक है। तो इन्होंने एक वायरस लिया। चूंकि ये virus, viruses are very specific to their host, आपको पता होगा वायरस अपने होस्ट के लिए बहुत स्पेसिफिक होते हैं, इसीलिए बोला जाता है they are obligate intracellular parasite. तो वायरसेस जो होते हैं ये बहुत स्पेसिफिक हो, होते हैं होस्ट के लिए। अगर ये बैक्टीरिया को कॉज करेगा, बैक्टीरिया के ऊपर अटैक करेगा, तो ये बैक्टीरिया ही इसका होस्ट होगा, है ना, कोई और इसका होस्ट नहीं होगा। इसीलिए बोला जाता है viruses are very specific to their host. अब यहाँ पर वायरस लिया गया तो ऐसे viruses which infects only bacteria, इनको बोला जाता है बैक्टीरियोफाज। बैक्टीरियोफाज। तो बैक्टीरियो वर्ड से कभी कंफ्यूज नहीं करेंगे, ये बैक्टीरिया नहीं बल्कि ऐसा वायरस होता है जो ओनली बैक्टीरिया को इन्फेक्ट करे। ई कोलाई क्या है, बैक्टीरिया है, है ना, बैक्टीरियोफाज, ऐसे वायरस को हम बोलते हैं bacteriophage which infects only bacteria. अब बात क्या हुई कि इन्होंने दो चीजें ली, एक तो होस्ट लिया और एक वायरस लिया। ऐसा वायरस लिया जिसका होस्ट बैक्टीरिया हो, तो उन्होंने होस्ट के रूप में बैक्टीरिया लिया, उसका गेस्ट उन्होंने वायरस लिया, यानी बैक्टीरियोफाज लिया। अब इन्होंने क्या करवाया, इन्होंने क्या देखा कि अगर एक होस्ट है, ये मान लीजिए ये बैक्टीरिया है और ये होस्ट है, ठीक है, इस बैक्टीरिया का अपना खुद का Genetic Material होता है, आपको पता होगा बैक्टीरिया है तो इसका अपना खुद का Genetic Material, जहां इसका Genetic Material होता है साइटोप्लाज्म में, उसको आप कहते हैं न्यूक्लियोइड, न्यूक्लियोइड, ठीक है, क्योंकि बैक्टीरिया तो प्रोकैरियोट है, इसके पास न्यूक्लियस तो होगा ही नहीं। साइटोप्लाज्म का वो पार्ट जहां इसका डीएनए होगा उसको आप कहते हैं न्यूक्लियोइड, ठीक है। नाउ अब बात आती है कि यहाँ पर अब रोल आता है वायरस का। वायरस को हम अलग कलर से करेंगे ताकि उसके Genetic Material से आप कंफ्यूज ना करें। अब ये है वायरस, बैक्टीरियोफाज का कुछ ऐसा स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, और इसके अपने खुद के ये टेंटिकल्स होंगे जिसके हेल्प से ये होस्ट के ऊपर अटैच करेगा। और ये रहा वायरस का जीनोमिक मटेरियल, Genetic Material, वायरल का Genetic Material, ठीक है, इसको हम कह सकते हैं वायरल Genetic Material, ठीक। अब बात ये है कि वायरस करता क्या है, ये अपने जेनेटिक खुद बॉडी के अंदर कभी भी नहीं आता। ये इसका होस्ट है ना, ये होस्ट है, है ना, और ये बैक्टीरियोफाज है। होस्ट के अंदर वायरस कभी भी उसके सेल के अंदर नहीं आता, वो सिर्फ और सिर्फ अपने Genetic Material को होस्ट की बॉडी के अंदर इंसर्ट करता है।
है ना, क्योंकि virus is not having its own machinery. उसके पास जेनेटिक इंफॉर्मेशन तो है लेकिन उसके पास मशीनरी नहीं है। मान लीजिए आपके पास रेसिपी की बुक है, लेकिन आप कहाँ रेसिपी उसको तैयार करेंगे उसके लिए आपके पास किचन नहीं है, ठीक है। तो ये क्या करता है, viruses utilizes the host machinery for its own purpose. ये होस्ट के किचन को कंट्रोल करता है, किचन को यूज करता है अपने पर्पस के लिए। तो इस वायरस ने क्या किया, अब इस वायरस ने अपने Genetic Material क्या किए, इसके अंदर इंसर्ट कर दी। अब ये रहा वायरस का Genetic Material जो इसके बॉडी के अंदर आ चुका है, होस्ट के अंदर आ चुका है। इसका मतलब अब हम एक नेक्स्ट डायग्राम बनाकर दिखाते हैं आपको कि एक्चुअली हुआ क्या। यानी ये था यहाँ पर एक होस्ट, इस होस्ट के अंदर इसका अपना Genetic Material, और वायरस क्या करता है, इसके मशीनरी को यूज करना है ना इसे, तो इसके Genetic Material को इसको तोड़ना पड़ेगा, ब्रेक करना पड़ेगा, ताकि इसकी मशीनरी इसके लिए काम ना कर पाए, ठीक है, इसकी मशीनरी इसके लिए काम ना कर पाए, क्योंकि उसको खुद के लिए काम करवाना है। तो अपनी Genetic Material को इसने क्या किया, यहाँ पर इसकी Genetic Material है, वायरल का Genetic Material है। अब ये क्या करवाएगा, उसके Genetic Material को तो इसने तोड़ कर रख दिया है, है ना। तो अब क्या करेगा ये वायरस अपने Genetic Material का पूरा मल्टीप्लिकेशन करवाएगा। यहाँ पर तो इसने क्या किया, बैक्टीरियल Genetic Material को तोड़ के रख दिया है, है ना, और इसकी मशीनरी अब किसके लिए यूज करेगी, अब करेगी वो वायरस के लिए। यानी कि अपने Genetic Material का क्या किया इन्होंने, पूरा भरपूर फायदा उठाया उसके मशीनरी का और बहुत सारा रेप्लिकेशन उन्होंने करवा दिया। यानी वायरस ने क्या किया, virus utilizes the host machinery for its own purpose, ठीक है। अब अपने डीएनए का रेप्लिकेशन वो बाहर तो करवा नहीं सकता था, इस होस्ट की मशीनरी को यूज करके फटाफट अपने डीएनए के कॉपी को क्या किया इसने, मल्टीप्लाई करवा दिया। और अब देखिए क्या करवाता है, बहुत ही चालाकी से ये काम करता है अपना। अब ये क्या करेगा, अब एक बात बताइए, वायरस का Genetic Material है और Genetic Material के ऊपर क्या होता है, इंफॉर्मेशन होगा, इंफॉर्मेशन होता है ना। अब इंफॉर्मेशन ये किसके लिए लेकर आएगा, अब इंफॉर्मेशन तो ये खुद के लिए ही लाएगा ना। मान लीजिए वायरल का Genetic Material है तो इसके ऊपर जो जीन्स होंगे ये वायरस के ही तो काम के, के रहेंगे, यानी कि इसके ऊपर ये कोड रहेगा कि वायरस का बॉडी कैसा बनाना है, इसके ऊपर ये इंफॉर्मेशन रहेगी कि वायरस का डीएनए कैसे रेप्लिकेशन होना है, इसके ऊपर ये इंफॉर्मेशन होगी कि दोनों की असेंबली कैसे होनी है, यही तो करेगा। अब इसने क्या किया, यहाँ पर अपने होस्ट के अंदर अपनी बॉडी बनवाई है ना, अपने जैसा ही तो बॉडी बनाएगा, तो अपने जैसा ये बॉडी बनाना शुरू कर दिया खूब सारा, क्योंकि इसे पता है मौका मिला है।
तो खूब सारा अपने जैसा ये बॉडी बनाने लगेगा, ठीक है। एक तरह से लेमन लैंग्वेज में आप कह सकते हो वायरस अपने बच्चे तैयार कर रहा है, ठीक है। इसको हम बोलते हैं वायरियन। तो टेक्निकल टर्म आपको पता होना चाहिए, वायरस कब कहते हैं, वायरियन कब कहते हैं, वायरोइड, प्रियॉन्स, ये सब हम पढ़ेंगे। यहाँ पर इन छोटे छोटे जो आपने बोला ना कि लेमन लैंग्वेज में, इसको आप बोलते हो वायरियॉन्स, ठीक है। वायरस इसको बोला जिसके पास Genetic Material है, प्रोटीन की कोट भी है। यहाँ पर वायरस आप कह रहे हो और यहाँ पर आप इसके जो होस्ट के अंदर जब तैयार हो रही है तो इसको आप बोलोगे वायरियन, ठीक है ना। और इसके अंदर इसकी क्या है, Genetic Material भी तो तैयार हो चुका है, खूब सारा, खूब सारा Genetic Material भी इसने तैयार कर रखा है। तो अब क्या होगा कि अब ये अपने बॉडी के अंदर उसकी असेंबली करवाएगा, ठीक है। बॉडी के अंदर असेंबली करवाएगा मतलब, बॉडी के अंदर असेंबली करवाएगा मतलब ये हुआ कि ये इसके वायरस की बॉडी इसने तैयार कर ली, वायरस की बॉडी इसने तैयार कर ली है ना। कुछ बना दे रहे हैं आपको, थोड़ा बहुत आइडिया लग जाएगा। ये अपने वायरस का बेबी बॉडी तैयार कर लिया, शरीर इसका तैयार है। अब इसके अंदर इसको क्या डालना है, इसका Genetic Material. एक Genetic Material यहाँ आपको थोड़ा कलर चेंज कर दे रहे हैं ताकि थोड़ा आपको आइडिया लगे, ठीक है। ये Genetic Material जो इसने तोड़ तोड़ कर बनाया था, अब ये Genetic Material की क्या हो जाएगी, इसको बोलते हैं असेंबली, यानी कि जो बॉडी इसने बनाया था उनके अंदर अब असेंबली हो जाएगी, ठीक है। अब ये वायरियॉन्स तैयार हैं इस होस्ट से बाहर निकलने के लिए। ये जिस पर्पस से आया था उसका पर्पस सॉल्व हो चुका है, है ना। बाहर तो मल्टीप्लाई नहीं कर सकता था। अब इसने होस्ट की मशीनरी को यूज करके क्या किया, अपने नंबर इसने बढ़ा लिए। अब ये क्या करेगा, ये वायरस, ये जो वायरस तैयार हुए हैं, इस होस्ट की बॉडी को बर्स्ट करेगा, रप्चर करेगा, ठीक है। और इसमें से क्या होगा, इसमें से वायरियॉन्स जो तैयार हुए हैं वो अब रिलीज हो जाएंगे, तैयार हैं दूसरों को और नियर बाई सेल्स को इन्फेक्ट करने के लिए, ठीक। यहां से ये तैयार हैं दूसरे लिविंग ऑर्गेनिज्म जो नियर बाई सेल्स हैं उनको डिस्ट्रॉय करने के लिए, क्योंकि कैसे इसने बर्स्ट किया देख पा रहे हैं आप, ठीक है। और यहां से आपको एक और इंफॉर्मेशन मिलती है कि इसीलिए हम क्या करते हैं, इसीलिए आप देख पा रहे हैं कितनी जल्दी इसने एक से कितना ज्यादा मल्टीप्लाई किया। इसीलिए हम कुछ वर्ड यूज करते हैं वायरस से कि एक तो वायरस कितने जल्दी मल्टीप्लाई कर रहा है, तो आप देखते हैं कोई इंफॉर्मेशन अगर बहुत जल्दी स्प्रेड हो रही है तो उसे हम बोलते हैं कि ये इंफॉर्मेशन वायरल हो गई। वो वायरल वर्ड यहीं से आया है क्योंकि इनकी मल्टीप्लिकेशन रेट बहुत ही तेज रफ्तार से बढ़ते हैं, ठीक है। तो वायरल यहीं से वो वर्ड मिलकर आया है, वायरल हो गया, ठीक। अब ये रहा इनका। अब इसमें इन्होंने क्या किया, होस्ट की लाइसिस की, इसको हम बोलते हैं लाइसिस, और इस साइकिल जो पूरी हुई इसको हम कहते हैं लाइटिक साइकिल।
Lytic cycle. Lytic का मतलब होता है लाइसिस कॉज करना, ठीक है, causes lysis of the host. देख पा रहे हैं आप, इसको लाइसिस कर दिया ना, इसको बर्स्ट कर दिया, सेल को बर्स्ट करके ये निकला है, तो it is lysis of the host cell. इसीलिए इस साइकिल को हम बोलते हैं लाइटिक साइकिल। अब अपने जैसा निकला था, अपने जैसा तैयार कर चुका है ना, एक आया था, बहुत सारे तैयार हो गए। अब इसमें आप कहेंगे कि हर्शी एंड चेज का एक्सपेरिमेंट ये ठीक है, बट अभी भी हमें कुछ चीजें नहीं पता चली, अभी आपको बता रहे हैं। So Hershey and Chase they observed lytic cycle of bacteriophage, यानी कि हर्शी एंड चेज ने क्या किया, इन्होंने ऑब्जर्व किया lytic cycle, observed lytic cycle of bacteriophage. Bacteriophage का क्या उन्होंने ऑब्जर्व, ऑब्जर्व किया, लाइटिक साइकिल, ठीक है। यानी कि जो वायरसेस, जो बैक्टीरियोफाजेस हैं, they attack E coli, entry of viral genetic material, उन्होंने अपने Genetic Material एंटर किया, then make copy of viral genetic material, अपने Genetic Material का कॉपी तैयार किया, उसके बाद उन्होंने यहाँ पर असेंबली किया, पैकेजिंग किया और ultimately causes lysis of the cell. तो आप ये इंफॉर्मेशन एरो में भी लिख सकते हैं। अब हर्शी चेज के एक्सपेरिमेंट में बच्चों को ये प्रॉब्लम होती है कि उसे क्या पता था और उसे क्या फाइंड करना था, है ना। इस एक्सपेरिमेंट में उनको पहले से क्या पता था और इस एक्सपेरिमेंट करने के बाद उनको क्या पता करना था। तो जो वो जानते थे वो था कि some genetic material enter and make copy of virus, ठीक है। उनको ये पता था कि कुछ तो है इस वायरस के अंदर जो Genetic Material है, जो कि अंदर आता है और अपना कॉपी बनाता है। वो है था क्या, न्यूक्लिक एसिड एंड प्रोटीन, ठीक। जो उनको पता करना था वो उसका पता करना था कि उसका नेचर क्या होता है, यानी कि ये तो उनको पता था कि ये ही एंट्री करेगा और ये न्यूक्लिक एसिड एंड प्रोटीन है, ठीक है। अब ये उनको पता करना था कि वायरसेस के पास न्यूक्लिक एसिड एंड प्रोटीन होते हैं, लेकिन उनको ये पता करना था कि आखिर इसका नेचर क्या है, ठीक है, उसका बायोकेमिकल नेचर क्या है इसके Genetic Material का। तो अब उन्होंने क्या किया कि अब उन्होंने रेडियो एक्टिव आइसोटोप का यूज किया। अब आपकी कहानी लेगी थोड़ी सी ट्विस्ट और अब आपको बहुत ही ध्यान से समझना है। तो इस एक्सपेरिमेंट में कैसे उन्होंने ये देखा कि किस तरह से आप देख पा रहे हो कि ये एक लाइटिक साइकिल कैसे चली, यानी कि इससे ये तो पता चला कि ये वायरस कुछ इंजेक्ट कर रहा है। अब उसका बायोकेमिकल नेचर हमें नहीं पता कि बायोकेमिकल नेचर क्या है, इसी का बायोकेमिकल नेचर क्या है पता करना है। अगर यही पता चल जाएगा तो पता चल जाएगा Genetic Material होता क्या है। अब आ जाए, अब उन्होंने क्या किया, दे यूज्ड, यानी कि तीनों वो जो हर्शी एंड चेज हैं, they used radioactive isotope. अब ये बात आपको ध्यान से समझनी है, रेडियो एक्टिव आइसोटोप्स, आइसोटोप्स आप केमिस्ट्री में पढ़ते हैं, they are having same atomic number, लेकिन मास उनका चेंज होगा आइसोटोप, है ना। तो किसका आइसोटोप उन्होंने यूज किया? उन्होंने यूज किया सल्फर का आइसोटोप 35, ठीक है, और उन्होंने यूज किया पी का आइसोटोप, यानी कि फास्फोरस का उन्होंने आइसोटोप यूज किया 32, ठीक है, ये उन्होंने यूज किया। अगर आप कहेंगे कि नॉर्मल क्या होता है, तो नॉर्मल तो आप एस जानते ही हैं। नॉर्मल जो एस होता है, नॉर्मल एस इज 32, ठीक, और नॉर्मल जो पी होता है phosphorus, नॉर्मल पी इज 31, ये तो आपको पता होगा, है ना। तो नॉर्मल पी 30 होता है आई थिंक, ठीक है। So normal P is 30, normal S is 32, ठीक। अब एक बात और आपको ध्यान से समझनी है कि क्यों उन्होंने ये यूज किया। देखिए, अगर आप देखें तो प्रोटीन की बात अगर कहें, प्रोटीन, ठीक है, प्रोटीन की, तो प्रोटीन में सल्फर प्रेजेंट होता है, डीएनए में सल्फर प्रेजेंट नहीं होता, ठीक। अगर हम फास्फोरस की बात करें तो प्रोटीन में फास्फोरस प्रेजेंट नहीं होता, लेकिन डीएनए में फास्फोरस प्रेजेंट होता है। हमने Nucleotide जब पढ़ाया था तब आपको बताया था, ठीक है। अब इन्होंने इतने दिमाग से काम लिया कि ऐसी चीजें ली जो एक में है तो दूसरे में नहीं, और दूसरे में है तो वो पहले वाले में नहीं, है ना। अब उन्होंने अगेन वो एक्सपेरिमेंट जो बैक्टीरियोफाज वाला है, उस एक्सपेरिमेंट को, यानी कि उसी बैक्टीरियोफाज, बैक्टीरियोफाज ये लिया। ये एक्सपेरिमेंट थोड़ा सा आपको बहुत ध्यान से हो सकता है कि आपको ये वीडियो, अ, रिप्ले करके दिखा, देखना पड़े, क्योंकि एक रन में हो सकता है समझ में ना आए, बट दोबारा अगर आप देखेंगे तो बहुत ही चीज़ें अच्छे से समझ में आ जाएंगी, ठीक है। अब बैक्टीरियोफाज की अगर हम बात करें तो बैक्टीरियोफाज के पास डीएनए भी है और प्रोटीन भी है, दोनों है, ये तो हमें पता है, बट यही नहीं पता कि वो इंजेक्ट क्या कर रहा है, है ना, डीएनए कर रहा है या प्रोटीन कर रहा है, Genetic Material है क्या, किसकी कॉपी बना रहा है और किसके हेल्प से अपनी बॉडी बनवा पा रहा है, यानी कि इन दोनों में कौन रोल प्ले कर रहा है उसकी बॉडी को बनाने में, कौन सा है Genetic Material ये नहीं पता। ये तो पता है उसके बॉडी में डीएनए प्रोटीन दोनों है, बट Genetic Material kya hai ये नहीं पता, ठीक है। चलिए अब they have to find which biochemical entered into the E coli. यही तो क्वेश्चन का आंसर पता करना था कि आखिर ई कोलाई के बॉडी के अंदर गया क्या, डीएनए गया या प्रोटीन गया। यानी कि अगर एक्सपेरिमेंट पर जाए, यहां पर ठीक है, तो आखिर यहाँ इस जगह पर आया क्या, यही तो क्वेश्चन मार्क है, है ना। डीएनए आया या प्रोटीन आया, इस जगह पर क्या आया, इसी को पता करना है हमें, ठीक ना। अब अगर डीएनए गया तो डीएनए Genetic Material होगा, प्रोटीन गया तो प्रोटीन Genetic Material होगा। इस वाले एक्सपेरिमेंट से ये गुत्थी बिल्कुल खुल जाएगी कि आखिर ये गया क्या। जो जाएगा उसका बायोकेमिकल नेचर जैसे ही पता चलेगा, आप ये कह देंगे कि या तो ये डीएनए है, अगर ये प्रोटीन गया तो आप कह देंगे प्रोटीन Genetic Material है, ठीक। नाउ व्हाट दे डिड, अब उन्होंने किया क्या, इसके लिए रेडियो एक्टिव तो ले लिया, अब उन्होंने किया किया, अब उन्होंने बड़ा ही जबरदस्त काम किया। उन्होंने क्या किया, दे कल्चर्ड, ये थ्योरी पार्ट भी आपके लिए लिख रहे हैं ताकि आप साथ के साथ लिखते जाएं। दे कल्चर्ड, दे कल्चर्ड वायरसेस यानी कि बैक्टीरियोफाज, बैक्टीरियोफाज, ठीक है, जो वायरसेस थे बैक्टीरियोफाज इन टू मीडिया, दो मीडिया उन्होंने यूज किया, बेटर टू से दो तरह का मीडिया यूज किया, दो तरह का डिफरेंट मीडिया यूज किया, ये ज्यादा अच्छा होगा। दो तरह का क्या किया, टू डिफरेंट मीडिया यूज किया। कौन कौन से ये डिफरेंट मीडिया था, देखिए, एक उन्होंने मीडिया यूज किया, एक उन्होंने कल्चर मीडिया यूज किया जिसमें उन्होंने रेडियो एक्टिव सल्फर वाज यूज्ड, यानी कि S thirty five was used, was used, ठीक है। और एक उन्होंने मीडिया यूज किया जिसमें क्या किया था, radioactive phosphorus was used, radioactive phosphorus was used. यानी कि अगर हम कहें कि ये एक ऐसा मीडिया उन्होंने तैयार किया, मान लीजिए ये एक कल्चर प्लेट है उनका, ठीक है, और यहाँ एक कल्चर प्लेट है, यहाँ एक कल्चर प्लेट है। तो अगर हम इसकी बात करें कि इसमें उन्होंने क्या क्या लिया, तो इस जो मीडिया है यहाँ पर, इसमें सल्फर की जगह उन्होंने एस थर्टी फाइव यूज किया, बट पी तो उनका नॉर्मल था। यहां पर उन्होंने पी की जगह पी थर्टी टू यूज किया, लेकिन एस तो नॉर्मल था, ठीक। आई थिंक आपको बात समझ में आ गई होगी। अब अगर हम इसके ऊपर वायरस का यानी बैक्टीरियोफाज का कल्चर करें तो अब यहाँ पर जो हमें ये बैक्टीरियोफाज मिलेंगे, अब वो तो सल्फर की जगह एस थर्टी फाइव ही यूज कर पाएंगे, और जहां जहां उनको फॉस्फोरस की जरूरत पड़ेगी वहां पी थर्टी ही जा पाएगा, क्योंकि वही है, वही अवेलेबल है। तो अब जाकर हमें एक ऐसा बैक्टीरियोफाज इसके ऊपर कल्चर करने पर मिल जाएगा, और यहाँ पर भी हमें एक ऐसा बैक्टीरियोफाज मिल जाएगा, बहुत ध्यान से समझिएगा इसे, ठीक, जहां पर इसके पास इसमें इसका जो Genetic Material है, ठीक है, अब इसके Genetic Material में और इसके Genetic Material में, ठीक है, अब आपको ध्यान से देखने वाली बात यह है कि we obtain virus having protein radioactive. अब यहां पर जो प्रोटीन होगा, प्रोटीन वो रेडियो एक्टिव होगा, ठीक है, क्यों? क्योंकि इस वाले कल्चर में एस थर्टी फाइव हमने लिया है और एस कहाँ होता है? प्रोटीन में, तो जहां जहां प्रोटीन होगी वहां वहां एस थर्टी फाइव होगा। इस वाले कल्चर मीडिया में हमें क्या होगा? वी ऑब्टेन वायरस जहां डीएनए रेडियो एक्टिव होगा, इसमें क्या होगा? डीएनए रेडियो एक्टिव होगा। क्यों डीएनए रेडियो एक्टिव होगा? इसलिए डीएनए रेडियो एक्टिव होगा क्योंकि इसमें हमने पी थर्टी टू लिया है और जहां जहां पी यूज होगा वहां वहां वो डीएनए एक्टिव हो जाएगा, रेडियो एक्टिविटी शो करेगा। और डीएनए में ही फॉस्फोरस होता है, सल्फर में तो होता नहीं, यानी डीएनए में तो सल्फर होता नहीं है, डीएनए में प्रोटीन हो, आपका फॉस्फोरस होगा, तो जहां जहां फॉस्फोरस जाएगा वहां वहां रेडियो एक्टिविटी शो करेगा। यानी कि एक ऐसा हमें बैक्टीरियोफाज मिल गया जिसमें प्रोटीन इज रेडियो एक्टिव, और ऐसा बैक्टीरियोफाज मिल गया जहां डीएनए इज रेडियो एक्टिव। अब करना क्या है, सब कुछ बहुत आसान है, दोनों ही बैक्टीरियोफाज को लेकर वापस से लाइटिक साइकिल चला दीजिए और देख लीजिए कहाँ किसमें रेडियो एक्टिविटी दिख रही है। Now experiment of Hershey and Chase proved that DNA is the genetic material. आपको बात समझ में आ गई? क्योंकि अब इन दोनों वायरसेस को आपको लेकर क्या करना है, वही लाइटिक साइकिल चला देनी है। अब लाइटिक साइकिल जैसे ही आप चलाएंगे, ये अपना Genetic Material इंसर्ट कर रहा है, तो ये और ये अपना Genetic Material इंसर्ट कर रहा है, तो आप देख लीजिए इसके Genetic Material में रेडियो एक्टिविटी शो हो रही है कि नहीं हो रही है। आप देखेंगे नहीं हो रही है। अब नहीं हो रही है इसलिए क्योंकि इसने तो डीएनए इंसर्ट किया है और डीएनए में तो रेडियो एक्टिविटी शो होगी नहीं, क्योंकि रेडियो एक्टिविटी तो प्रोटीन में गया है, क्योंकि आपने रेडियो एक्टिव सल्फर यूज किया है, सल्फर प्रोटीन में होता है, सल्फर डीएनए में होगा नहीं, इसलिए इसमें आपको कोई भी लाइटिक साइकिल में आपको रेडियो एक्टिव वाला पार्ट नहीं दिखेगा। यहाँ पर डीएनए Genetic Material है इसलिए पता चलेगा क्योंकि जब आप इस तरह से लाइटिक साइकिल चलाएंगे इसका, तो आप देख पाएंगे कि इसमें रेडियो एक्टिविटी शो हो रही है। अब रेडियो एक्टिविटी शो हो रही है, इसका मतलब डीएनए में radio activity, radio active element आपने डाला था। डीएनए में आपने इसलिए किया था, आपने इंटेंशनली नहीं डाला था, आपने फास्फोरस यूज किया था रेडियो एक्टिव। फास्फोरस डीएनए का पार्ट होता है, अब वो फास्फोरस डीएनए में ही जाएगा, इसलिए हमें रेडियो एक्टिविटी डीएनए पर दिखी। तो इससे उन्होंने एक अनइक्विवोकल प्रूफ दे दिया कि hence DNA is the genetic material. इतनी बात आई थिंक आपको समझ में आ गई होगी कि इस एक्सपेरिमेंट में पता क्या चला। चलिए हम देखते हैं NCERT. The bacteriophage attaches to the bacteria and its genetic material then enters the bacterial cell. The bacterial cell treats the viral genetic material as if it was its own and subsequently manufactures more viruses particles. यहाँ पर ये पॉइंट डिस्कस किया गया है जो आपको यहाँ पर समझाया गया था, ठीक है, लाइटिक साइकिल के लिए। Now Hershey and Chase worked to discover whether it was protein or DNA from the viruses that entered the bacteria. यही तो क्वेश्चन का सवाल पूछ रहे थे। They grew some viruses on a medium that contained radioactive phosphorus and some other on medium that contained radioactive sulfur. दो तरह का मीडिया यूज किया। Viruses grown in the presence of radioactive phosphorus contained radioactive DNA, क्योंकि फास्फोरस डीएनए में होता है, but not radioactive protein because DNA contains phosphorus but protein does not. Protein में तो फास्फोरस होता ही नहीं है। Similarly, viruses grown on radioactive sulfur contain radioactive protein but not radioactive RNA, uh, DNA, because DNA does not contain sulfur. ये वही बात बताई जा रही है जो यहाँ पर आपको समझाई गई, ठीक है ना। अब चलते हैं नेक्स्ट। तो radioactive phages were allowed to, जो रेडियो एक्टिव फेजेस जो ये ऑब्टेन कर लिए गए, दोनों को अलाउ किया गया बैक्टीरिया के ऊपर ग्रो करने के लिए, to attach to the E coli bacteria. Then as the infection proceed, the viral coats were removed from the bacteria by agitating them in a blender. The virus particles were separated from the bacteria by spinning from in the centrifugation या centrifuge. A bacteria which was infected with viruses that had radioactive DNA were radioactive, indicating that DNA was the material that passed from the viruses to the bacteria. अब इस एक्सपेरिमेंट से पूरा पता चल गया क्योंकि दोनों वायरसेस हमारे पास हैं, एक वो जिसके पास रेडियो लेवल एस है, एक वो जिसके पास रेडियो लेवल पी थर्टी टू है, यानी फास्फोरस है। हमें पता है फास्फोरस डीएनए में होगा और हमें पता है कि जो एस होगा वो प्रोटीन में होगा। अब यहां से ये पता चल जाएगा कि डीएनए है Genetic Material या आपका प्रोटीन है। तो यहां पर हमने रेडियो एक्टिविटी देखी, किसमें देखी कि रेडियो एक्टिविटी हो रहा है, है ना। तो हमने देखा कि रेडियो एक्टिविटी यहाँ पर हमने देखा ये एक, एक जो उन्होंने सेपरेट किया था सेंट्रीफ्यूगेशन से, वायरस का प्रोटीन और डीएनए ही सेंट्रीफ्यूगेशन करके डायरेक्टली इंटर करना, अगर आप इस तरह से डायरेक्टली भी अगर कर पाएँ तो आप यहाँ देख पाएंगे कि यहाँ पर जो रेडियो एक्टिविटी दिखेगी वो इस वायरस की, यानी कि इसमें दिखेगी कि Genetic Material kya hai, डीएनए है, क्योंकि वो इंसर्ट ही अपना डीएनए कर रहा है। ठीक है, तो आई थिंक यहाँ से आपको ये बात पता चल गई होगी कि ये तीनों एक्सपेरिमेंट्स क्या हैं और ये Search for Genetic Material क्या है। तो आज का हमारा ये पॉइंट ऑफ डिस्कशन पूरा कंप्लीट हुआ the search for genetic material को लेकर। होप सो आपको ये पॉइंट समझ में आएगा। जो हमारी नेक्स्ट वीडियो आएगी वो आएगी इसके नेक्स्ट टॉपिक को लेकर, यानी कि वो आएगी properties of genetic material, DNA versus RNA. हम डीएनए वर्सेस आरएनए की प्रॉपर्टीज की बात करेंगे, हम ये भी बात करेंगे कि why RNA is less stable, DNA is more stable, और क्या वजह है जो नेचर ने डीएनए को Genetic Material के तौर पर चूज किया है। ठीक है, अब ये हमारा पॉइंट ऑफ डिस्कशन होगा अपने कमिंग सेशंस में। ठीक है, और होप सो आपको ये पसंद भी आ रहा होगा, समझ में आ रहा होगा, तो इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दूसरों तक भी शेयर करें जो ज़रूरतमंद हो, ताकि वो भी पढ़ पाए। होप सो मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक take care and bye bye.